वर्कबुक। अब ये जो पूरी शीट बनी है, शीट वन यहाँ लिखा है, या शीट टू लिखा है, या शीट थ्री लिखा है। बाय डिफॉल्ट एक्सेल की जो एक फाइल होती है उसे वर्कबुक कहते हैं। एक्सेल की पूरी फाइल को वर्कबुक कहते हैं। अगर आप इसे सेव करेंगे, मैं इसको सेव करता हूं और इस फाइल का एक नाम दे देते हैं माय शीट। अब ये माई शीट नाम की एक वर्कबुक बन गई, क्योंकि नीचे लिखा भी आ रहा है एक्सेल वर्कबुक। हमने इसे सेव किया। अब ये एक्सेल की एक वर्कबुक है माई शीट, लेकिन इसमें ये sheet one, sheet two, sheet three, ये इनकी शीट है, एक वर्कशीट है ये। इसे हम डिफरेंस भी कर सकते हैं। वर्कशीट जो है वर्कबुक का पार्ट होता है। एक वर्कबुक में बाय डिफॉल्ट तीन वर्कशीट मिलती हैं, इसे आप कम ज्यादा भी कर सकते हैं। आप कोई पूछे भाई कितनी रोज बैठेंगी टोटल, अगर नंबर ऑफ हमें रोज कैलकुलेट करना हो कि रोज कितनी होती हैं, ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six rows होती हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के 2010 वर्जन में। और कॉलम की बात करेंगे तो एक्स एफ डी, ये एक कॉलम की इसमें रेंज हो गई, तो एक्स एफ डी इतने कॉलम होते हैं आपकी एक, यानी ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six rows और एक्स एफ डी तक आपके कॉलम्स होते हैं। तो इतने रो और कॉलम को मिलाकर के आपकी एक एक्सेल की स्प्रेडशीट तैयार होती है। ये एक्स एफ डी कैसे आ रहा था, जेड तक मान लीजिए वैल्यू खत्म हुई, A B C D E F G H I J K twenty six character हुए, तो जेड के बाद में फिर A A A B A C, इस तरीके से ये आगे तक चलती चली जाती है। तो एक वर्कशीट पे बहुत सारा डेटा होता है, इतने सारे सेल्स होते हैं, इसकी मल्टीप्लिकेशन कर लें तो इतने सेल हमें मिलेंगे। ये वर्कशीट का डेटा इसने दे दिया। There are 256 column along with the top margin of the worksheet and more than 65,000 rows of cells. तो 65,000 से ज्यादा रोज होती हैं, तो मैंने बता ही दिया अभी आप 10 लाख समथिंग आपकी इसकी रोज आ रही हैं और 256 के करीब कॉलम्स हो रहे हैं, यानी एक्सएफडी की अगर कैलकुलेशन करेंगे न्यूमेरिक फॉर्म में तो वो 256 कॉलम्स निकलेंगे। Worksheet tab, so there is a tab in the bottom left corner of the Excel window for each sheet. Clicking on a sheet tab will take you to the sheet. तो ये हमारे शीट के टैब होते हैं, जैसे शीट वन, शीट टू, शीट थ्री, जिस पर भी क्लिक करोगे उसी शीट पर आप आ जाओगे। नेक्स्ट आते हैं working with worksheet, entering data into a cell. किसी सेल में डेटा कैसे डालते हैं, तो बड़ा सिंपल तरीका है, शीट खोलिए, क्लिक कीजिए, टाइप करना शुरू कर दीजिए, जो भी आप लिखेंगे वो टाइप होना शुरू हो जाएगा। आप किसी का नाम भी लिख सकते हैं यहाँ पर, अब ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो किसी भी शीट पर टाइप करना है, कुछ भी लिखना है तो आप सिंपल क्लिक कीजिए और टाइप करना शुरू कीजिए। हाँ, ये कुछ चीजें समझने वाली हैं, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ लिखा रवि कुमार। अब ये रवि कुमार में इस सेल की जो विड्थ है वो कम है। अब आप यहां से इसको विड्थ को पकड़ के यहां से बड़ा भी कर सकते हैं।
आपको करना है क्या, कॉलम की जो है आप एजेस को पकड़िए, बॉर्डर पर आइए और यहाँ पे क्लिक कीजिए, आपका माउस का कर्सर कुछ ऐसे हो जाएगा, तो इसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसी तरीके से रो की हाइट भी आप बढ़ा सकते हैं, कॉलम की विड्थ को भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। अब मान लीजिए रवि कुमार की जगह रवि सिंह करना है। अब आप जब दोबारा टाइप करना शुरू करेंगे तो आप देखिए वो रवि सिंह दोबारा टाइप करना पड़ा। अब मान लीजिए मुझे रवि कुमार लिखना है तो फिर मुझे रवि कुमार दोबारा टाइप करना पड़ेगा। मैं चाहता हूं रवि सिंह में केवल सिंह हट जाए, तो उसके लिए दो तरीके हैं। एक तो आप अपने कीबोर्ड से या तो F2, ये ध्यान रखने वाली बात है, या तो आप F2 function की यूज कीजिए, फिर आप इस सेल के अंदर आ जाएंगे, अब रवि कुमार कर दीजिए, या फिर आप डबल क्लिक कीजिए सेल पे, जैसे डबल क्लिक किया तो आप सेल के अंदर आ जाएंगे। तो अब यहां पर आप चेंजेस करने आपके लिए इजी हो जाएगा। तो जब भी आप सेल में डेटा डालें तो F2 एक फंक्शन की होती है जिससे आप सेल के वैल्यूज को एडिट कर सकते हैं। अदरवाइज क्या होता है, आप कुछ भी लिखेंगे तो वो ओवरराइट होना शुरू हो जाता है। अभी रवि सिंह की जगह आपको लिखना है रवि कुमार, तो अब रवि सिंह वो जो लिखा था वो सारा हट गया। लेकिन अगर आपको रवि सिंह में केवल सिंह हटा के रवि कुमार लिखना था तो अब आप डबल क्लिक कर लीजिए या F2 दबा दीजिए। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप सेल में एडिट कर रहे हैं या उसकी वैल्यू को ओवरराइट कर रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं saving a workbook, saving a worksheet. तो जब भी अभी हमने आपको सेव करके बताया, फाइल पे क्लिक किया आपने और आपने सेव बटन पर क्लिक किया। बाय डिफॉल्ट चलो मैं सेव एज करके आपको दिखा देता हूं। तो बिल्कुल ऐसा एक डायलॉग बॉक्स आएगा, यहाँ पर आपको अपनी शीट का नाम डालना है, जो भी आपको अपनी वर्कशीट का नाम रखना है, और एक्सेल वर्कबुक में ये सेव हो जाएगी, आप इसे सेव कर दीजिए। तो सिंपल तरीका है आपको अपनी फाइल सेव करने के लिए। ओपनिंग एन एग्जिस्टिंग फाइल, कोई दूसरी फाइल ओपन करनी है तो कंट्रोल प्लस ओ, ये एक शॉर्टकट की होती है, ये सिंपल शॉर्टकट की है, वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट में पहले से चलती आई है। या फाइल मेन्यू पे आप क्लिक कीजिए तो आपको ये ओपन ऑप्शन मिलेगा, यहां से भी आप अपनी फाइल ओपन कर सकते हैं। तो ये एक इजी तरीका है। क्रिएटिंग अ न्यू वर्कबुक, नई वर्कबुक आपको क्रिएट करनी है तो फाइल पर जाइए, यहां पर आपके पास न्यू ऑप्शन है, न्यू में ये रहा ब्लैंक वर्कबुक, ब्लैंक वर्कबुक पे क्लिक करके क्रिएट बटन पे क्लिक कर दीजिए, आपके लिए एक नई फाइल तैयार हो जाएगी। तो ये भी एक सिंपल तरीका है। तो ये हमारे पास में हम अपनी वर्कबुक को, उस वर्कशीट को सेव कर सकते हैं, पुरानी फाइल खोल सकते हैं और अपनी कोई नई वर्कबुक तैयार कर सकते हैं। ऑलमोस्ट ये चैप्टर कंप्लीट है, कुछ की पॉइंट्स हैं, उन की पॉइंट्स को रिवाइज कर लेते हैं इस चैप्टर के साथ में। So Excel is a spreadsheet program that can be used to organise, manipulate and analyse data. Excel एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है जिसपे हम अपने डेटा को एनालाइज कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं। Cells are arranged in a rows and column. Cells वो वैल्यूज होती हैं जिसमें रोज और कॉलम को इंटरसेक्ट करने के बाद होता है, जिसमें हम डेटा को अरेंज करते हैं। The active cell is the cell you are currently working with. Active cell वो सेल होता है जिस पर हम काम कर रहे होते हैं, एक्चुअल में जो सिलेक्टेड होता है, करंट में जो होता है। An Excel file is called a workbook. Excel की फाइल को वर्कबुक कहते हैं, जैसे मैंने अभी बताया भी था। The individual page in the workbook are called worksheet, लेकिन वर्कबुक के अंदर जो सिंगल शीट होती है उसे वर्कशीट कहते हैं। Worksheet tab is found in the bottom left corner of the Excel window for each sheet. जो शीट के बटन होते हैं, शीट 1, शीट 2, शीट 3, वो कहाँ मिलता है? वो बॉटम साइड पे, लेफ्ट हैंड साइड पे नीचे की तरफ मिलते हैं। 256 कॉलम टॉप मार्जिन पर होते हैं और 60,000 से भी ज्यादा रोज आपकी लेफ्ट साइड पर होती हैं। The ribbon uses two different visual elements. Ribbon के अंदर दो एलिमेंट होते हैं, एक टैब और उनके कमांड के group. The cell name box is located below the clipboard ground in the ribbon. Ribbon में जो सेल नेम होता है वो कहाँ होता है? वो क्लिप बोर्ड ग्राउंड के नीचे होता है, जिसमें हमें सेल का एड्रेस पता चलता है। The active cell has a thicker border than the other cell. Active cell की पहचान कैसे होती है? वो थोड़ा बोल्ड हो जाता है, उसके चारों तरफ का border. Excel 2010 files are saved with the extension dot X L S X. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है याद रखने वाली कि एक्सेल की जो फाइल है 2007 के बाद से जितने वर्जन आए उसमें एक्सेल में कोई भी फाइल बनती है तो डॉट XLSX से सेव होती है। इससे पहले के जो वर्जन थे उसमें डॉट XLS से सेव होती थी। ऐसे ही पावर पॉइंट में डॉट PPTX लग गया, वर्ड में W dot, dot D O C X लग गया। तो ये लास्ट में एक्स लगने का जो पैटर्न है वो 2007 के वर्जन के बाद से आया। तो ऑफिस 10 में एक्सेल की फाइल डॉट XLSX से सेव होती है। तो आई होप आपको इस चैप्टर में बहुत कुछ चीजें सीखने को मिली। एक्सेल का इंट्रोडक्शन हमने समझा कि एक्सेल पर हम किस तरीके से काम करते हैं। चैप्टर 3 को हमने दो पार्ट्स में यहाँ कवर किया, तो अभी सेकंड पार्ट में हमने वर्कबुक से लेकर के आगे तक का कॉन्सेप्ट क्लियर किया और इसके पार्ट 1 में हमने स्टार्टिंग वाले चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट को कवर किया। तो पार्ट नंबर 1 और पार्ट नंबर 2, इन दो पार्ट्स में ये चैप्टर नंबर 3 कंप्लीट हो गया है और नेक्स्ट पार्ट पे जो चैप्टर 3 का थर्ड पार्ट है उसमें आप इसकी एक्सरसाइज का सॉल्यूशन भी देख सकते हैं। आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बता सकते हैं।